उतरकाशी के सिलक्यार टनल में कारे के दोरान 41 श्रमिकों के टनल में फस जाने के वास्ते देश की सरकार शुरू से ही श्रमिकों की जिंदगी बचाने के लिए लगातार प्रियास कर रही थी लवक 17 दिन बाद टनल से आए मज़्दुरों से देश के प्रधान मंतरी नरेंदर मोर्दी ने दूर संचार के द्वारा सभी श्रमिकों से हाल चाल जाना साती श्रमिकों ने भी देश और प्रदेश की सरकारों का आभार व्यक्त करते हुए जमकर सरहना की देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने श्रमिकों से 17 दिन टनल में बिताए दिनों की बारे में जाना और सभी को देश के प्रधान मंत्री ने बधाई दी तो चलिए दिखाते हैं आपको देश के प्रधान मंत्री द्वारा श्रमी को सिखी गई खास लाइब बाच्ची सबसे पहले तो मैं सभी आपके और आपके सभी साथियों को बढ़ाई देता हूँ एक सुखरूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाएं और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है मैं शब्दों में वरणन भी नहीं कर सकता हूँ कि वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो साइद मन को इतनी कैसे समाल पाते कहना कठिन था तिकि ये केदारनाद बाबा की बद्रिनाद बवान की उक्रुपा रही कि हम सब स्वकुशल आप लोग आए हैं और 16-17 दिन समय कम नहीं होता है आप लोग ने बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई और एक दुश्रे का होसला बनाए रखा ये सबसी बड़ी बात है क्योंकि ऐसे समय ये रेलवे के डिबे में भी साथ-साथ चलते हैं तो कभी तो तू-तूमे में हो जाती है लेकिन उसके बावजूद भी आपने इंसारा धैर्य रखा मैं लगातार जानकरिया लेते रहता था मुख्यमंत्री जी से भी लगातार संपर्म में रहता था मेरे पी-मों के वे अफसर वहां करके बैठे थे तो जानकरिया रहती थी लेकिन चिंता तो कम होती नहीं है जानकरियों से तो समाधान तो होता नहीं है लेकिन मैं सच-मुच में आपके माध्यम से वहां जितने भी हमारे स्रमिक साथी निकल करके आए है सबको और उनके परिवार का पुन्य भी काम आया है ताकि इस संकड की गड़ी से बाहर निकल करके आए हैं आप कुछ करना चाहेंगे? जी सर मैं कुछ करना चाहूंगा सर महां बताईए मैं का रहा हूं कि सर हम लोग आज का दिन लेके सर 18 दिन तक टनन में हम लोग सर खसा तसर किसी को भी कुछ हो तो हम लोग साथ रखते थे खाना आदा था है खाना भी सर मिल दूल के बाहट के सब एक जगह लोग खाते थे और रात में खाना खाने के बाद में जितने भी हमारे आजमी थे सबकों में बोलता था कि चलो एक बार तखलते हैं मतलब टनल का जो हमारा लेंध है सर थाइए मिटर हो गया सर ठीक है वेस कवेड़ धाइए किलो मिटर हो गया सर उसमें लोग टालते थे सर और मॉर्निंग का जब समय होता था तो हम अपने बंदों से बोलते थे कि देखिए हम लोग खार हैं पी रहे हैं और तो थोड़ा योगा वगयरा यह सब मॉर्निंग वाक्त थोड़ा करते हैं जरी में बाहर में तो जानी का कोई ऐसा है चीज है नहीं तो अंदर में हम लोग अपना घुंते तरते थे और हम सर सबसे शुक्रिया अदा करेंगे सर उत्रा खंड सरकार की सर जिसने हमारे साथ इतना अच्छा वेवार किया सर और हमारे मानिय मुख मंत्री धामी साहब हमसे बराबर कॉंटेक्ट करते थे सर उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करेंगे सर वो हम ल को तहे दिल से सुप्रियादा कि और हम लोगों को गले लगाया सब्सक्राइब विके सिंग भी पुरा समय वहां रहे और वे भी बिलकुल डिसिप्लिन जैसे उनकी जो सोल्जेर वाली ट्रेनिंग है ने वो पूरी ट्रेनिंग इस बार उन्होंने दिखाई जी लिए के लावा और तो कुछ काम है नहीं सर्थी तो मौर्निंग में हम लोग मौर्निंग वाग करते थे और योगा कुछ करते थे कि आदमी का स्यहत बना रहे आपके साथ और कौन है जो बात करेंगे ये साथ है सर गबब सुन्ग नेगी सर तनल फोर्में है सर अगब सिंग लेली रिपोर्ट हमारे मुकमंदी जी बताते थे कि आप दोनों ने जो लिडर्शिप दी और जो टीम स्प्रिट दिखाया मुझे तो लगता है शायद कभी किसी उनिवर्सिटी को एक के स्ट्रेडिक ताहर करना पड़ेगा कि गबर सिंग नेगी गाउं का वेक्ति उसमें वो कौन सी लिडर्शिप क्वालिटी है कि से संकट के समय में भी पूरी टीम को समाला और आप तो लोकल होने के कारण आप बहुत आसानी से चीज़े समझा भी पा रहे थे तो मैं आपकी तरब से सुनना चाहूंगा गबर वही भी पाध दहने का का रहे सार है कबम वही ठोटेरर पूरी कमपनी की टिम लगी भी ती, से कमपनी हमारी फ्टेंरी के लिग दाए से, कमपनी की तरफ जवेती, से कोई कमी नेविय दो उनलने किसी कोई कसन नी चोड़ी इखिर जिन लात एक है से हार। backwards, सहे वांटी में एक दर्ल हमारी साथ में हमारी सिर्ट कुणक्त में हमारी प्रापर बनी तर्थ हमारी और प्लिए प्लिकिन ऑन्ने हैं के रहें हैं फ्यूंगे प्रोग के अशीच के सब्सक्राइब यह लोग Kam situ colors तक प्र then तो हम तो अपने घर में थे इसलिए हमें पूई दिक्कत निए यहां पर हमारे भगवान बहुत बिश्वास्ता और उनकी किरपा भी हमारे पाश और हमारे साड़े दोस्तों के उपर बनी देशा और यह दोस्तों को भी बहुत प्रशुक्रिया आदा करना चाहिए जिन्होंन बराबर हमारा बहुत बढ़ा के रखस है बहुत बहुत धन्यों से में जाड़े क्या पूँश है जय हिंद आपने बहुत समाला लेकिन मैं सबसे एक और बात भी कहना चाहूंगा आपको शाइज अंदर अंदाज नहीं होगा आपके परिवार के सब लोग बहुत दुखी थे पुरा देश 140 करोड देश के लोगों को चिंता थी और सुबह साम जो भी मिलता था तो मुझे यही पूता था कि मोदी जी क्या खबर है यह कब निकलेंगे क्या होगा सामन्य नागरिक भी मिले सी सवाल पहले पूछता था और लेकिन मैंने देखा कि आपके सब परिवा सामान चुर्प से में देखा है कि जब भी ऐसे संकर राता है तो परिवार के लोग बहुता है परिवार के लोग बहुत ही और चिंता और बढ़ जाती है तो आपके परिवार के जन भी सच मुझ में व्धाई के पात्रा है कि उन् enormously सचमुझ में सहीं बरता और इस सारी प्र मुझीबत जेलनी पड़ी हो काम करते करते वैसे अंदर कोई थे जिसे के कोई अनुभाव काम में आये हो आपके अजय अजय नहीं पर दोगाएं लेकिन अजय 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 और यहां पर मेरे बड़े भाशा वहां वहीं लगाता है तब से हमारे स्थाधूर बार्चु नहीं हमारा बहुत होस्ता बलंद किया तर वह यहां पर उत्रफंड प्रॉलिस में ओफिशर्स थे शर उनको हमारे बाहर वालों के तो संपर्ग में में लगाता रहा क्योंकि मुझे जानकारी रहती थी मैं चाहूंगा यह साब मुझे बताया कि आप सभी साथ में बैटे हो मेरा पहला आगरता कि भी वहां सारी एंबुलेंस वैन खड़ी रहे और सब को पहले एक बार हस्प्रटाइज किया जाए लेकिन मुझे तुरंट डॉक्टरों ने बताया कि इन लोगों की तपेज इतनी बढ़िया है यह लोग इतनी मस्ती से अंदर रहे हैं और इतनी हिमत भी ऐसे का और सफ्रेक्ट की तो कोई प्राब्लेमी नहीं नहीं तो मैंना प्लिटी कि रात बात कर लिए सबसे नमस्कार सर नमस्ते ही घी सर मैं अखिलेश कहां से हो मानली से मिर्जापुर से हो मिर्जापुर से हम सर जलिए मैं भी उपी वाला हूं आध्या आट्पा को क्या कहना आए कि रखाना है सेयरी सारं कि हमारी टीम सर जो भी दर हम भी यहांग्न ilogy什麼 हम लोग को हंसला हम लोग का सर बुलंद रहता था बाकी अंदर में सर कोई खाने पीने की सर कोई कमी नहीं रहती थी बाकी सर हम लोग को सबसे ज़्यादा करता हूं कि हम लोग को सबसे ज़्यादा खुसी है सर उससे ज़्यादा भी सर बाहर वालोग को खुसी है सर वो लोग भी सर दिन रात मैनत किये हुए सर इसले में सर सबसे पूरे देश को खुसी है अकले पूरे देश को दुनिया में भी क्योंकि तो दुनिया के नेता भी उत्राखन की घटना को लेकर के चिंता अपनी व्यक्त करते थे तो सारी दुनिया को चिंता होती है कोई इसे घटने में तो सारा इंदुस्तान आपके साथ था और आप लोगों ने लेकिन अंदर आपको दिन रात का तो पता चलता नहीं होगा जब तक वो छेद नहीं हुआ है आप लोग का मुबाइल वगर दो फर्फ रम बचा करते थे लिए क्लेए उसके पार वालों ने सर्व हम लोग लोग को सर्व मुबाइल वगरा चार्जर वगरा हम लोग का प्रोवाइड करवा दिए तो तो सर अच्छा सर्व फील ने लगा फि तोटल सेफ हैं सर नहीं मुझे जब वह पहली बार छेट करकर के चीजे भेजना शुरू किया तो मुझे लगा गब हम समाल पाएंगे क्योंकि तब तक मुझे चिंता थी क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जब सुरिय का प्रकास नहीं मिलता है तो स्थिती बिगणना शुरू हो अच्छा है जो भी है जो भी हुगा अपने से कोई साथी दा उसका भाई तो कह रहा था दो तिन दिन पहले कि बद मैं तो यह निकलते उसको घर ले जाओंगा अब मुझे या काफ करने रही दे रहा है किसर वा तो है सर मदलब अब भाई भी है सर हुग जी सर नमसकार सर मैं सोनुकुमार अब मैं इंगा में सब्वाइन वना पतातों यहां तो वोग को हैं आम ञें लगishing किल्केता जुब बहुत बहुत फिलिंग कर रहे हैं तो हमारे घर से भी इन्होंने ऐसी सुविदा की कि हम उन से बात कर सकें जिसे हमारे मन हलका रहता था सब नहीं लेकिन फिर भी भाई यह बहुत चिंता का समय था आप लोग ने अच्छा आपने आपको समाला और क्योंकि यह बहुत पताने कुछ बुरा हो जाता तो पताने हम तो क्या कर सकते थे यानि अंदर इतनी चिंता होती थी सबको पूरे देश में चिंता होती थी लेकिन आप लोगों ने जो हिम्मद बनाई है वो आने वाले दिदों में भी देश के कई नागरिकों को यह प्रेणा देगी को संकट के समय ह अमने ऐसा क्या करना चाहिए जरांदाज तो आयेगा सबको जी सर हम लोग एक साथ एक परिवार की तरह रहते थे बाकि हमारे जितने भी सिनियर मेंबर्स थे कुछ मनरणेंजन के लिए कुछ हम लोगे हौसला हुजाई किये बाकी सब लोग एक परिवार की तरह सर रहे एक यूट रहे एक साथ खाना खाये एक साथ हर सुख दुख में सर हम लोग मतलब साथ रहे सर जब हमारे एंडियारेफ के जवाँ जब अंदर भुजे तो हमारी जान में जान आई हमने इस्वर का धन्यवाद किया बाकि जितने भी लोग वहाँ पे हैं खासकर हमारे पुशकर सिंग धामी जो हमारे इस उत्राख के लोग सारे देश हमारे साथ कड़ाता सर देखिए आपके परिवार के तपस्या भी काम में आई हैं परमात्मा के आशिदवाद भी काम में आये हैं और 140 करोर देश्वासिवें की दोवा भी काम में आई हैं और कुल मिला करके सब इस संकर से निकल करके भार आये हैं तो मे मेरे आप सब को बहुत सुबकामना हैं मैंने मुख्यमंत्री जी को कहा है कि आगे अगर आप घर ना जाना चाहते हैं कोई ववस्ता करनी है क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप पहले चाहता था क्योंकि कोई तकलिब नहीं हो लेकिन अब मुझे डॉक्टर ने बताया कि साब बहु शुबकामना हैं और आपके परिवार को भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ मदाई देना और आप लोग सफस्त रहें और इसी प्रकार एक टीम बनाकर के हिम्मत के साथ आगे हम बढ़ते रहें और आप भी देश के लिए प्रणा बनते रहे यही एक मेरी हमेशा प्रात्ता रहेगी और कभी मिले का मुका मिलेगा तो जुरूर याद करूंगा लेकिन मैं तो आज वैसे मुझे आज इतना अब लोग इतने दिनों के बारा इतना समय आपका लेना नहीं चाहिए था लेकिन मैं अपने उमंग को रोक नहीं पाया इसलिए मैं सोचा भले थोड़ी रात देर हो गई है लेकिन मैं आपसे बात करूं क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप के पहले बात करना नहीं चाहता था और मैं कल तक इंतजार नहीं कर सकता था तो मैंने सोचा चलो रात को ही बात कर लूँ आपसे शना मेंकि देज सुन कर कि ऊज बहुतहीं प्रभावित हो जाएगा बहुत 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 सुख्वाव नहीं, थैंक यू